Hello friends, welcome to nexgen IRCTC YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम आपके साथ रेलवे जुड़ी एक और नई जानकारी शेयर करने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगले साल भारत में चलेगी ऐसी ट्रेन जो सिर्फ जर्मनी के पास है। ये है रेल मंत्री का बड़ा ऐलान। तो अगर आपको खबर के बारे में और डिटेल्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी गई है, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस खबर के बारे में विस्तार से जानते हैं। खबरों के अनुसार रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने गुरुवार को कहा कि भारत हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनें बना रहा है और यह साल 2023 तक तैयार हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, उड़ीसा के भुवनेश्वर स्थित एसओएस यूनिवर्सिटी में वैष्णव ने कहा कि गति शक्ति टर्मिनल पॉलिसी के तहत रेल नेटवर्क के जरिए भारतीय रेलवे दूरस्थ इलाकों तक पहुंचने की कोशिश कर रहा है और यह काम तेज रफ्तार से चल रहा है। बता दें कि रेल मंत्री ने कहा, स्वदेशी तकनीक के जरिए भारत में ही हाई स्पीड वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण किया गया और ये ट्रेनें पिछले दो साल से बिना किसी बड़ी खराबी के चल रही हैं। उन्होंने कहा कि ऐसी ही और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनें आईएसएफ में बनाई जा रही हैं और जल्द ही इनको सेवा में लाया जाएगा। वहीं हाल ही में वंदे भारत ट्रेन को रेलवे सेफ्टी कमिश्नर से ग्रीन सिग्नल मिला था। दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि अब तक सिर्फ जर्मनी ने ही हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों का निर्माण किया है और इसी साल जर्मनी ने हाइड्रोजन से चलने वाली पैसेंजर ट्रेनों की पहली खेप लॉन्च की है, जिसे फ्रेंच कंपनी आल्सटॉम ने बयानवे मिलियन डॉलर की लागत से चौदह ट्रेनों का निर्माण किया है। दोस्तों, साथ ही आपको बता दें कि वहीं इससे पहले ट्रेन और ट्रैक मैनेजमेंट के बारे में मंत्री ने कहा था कि हमारा फोकस सिर्फ ट्रेन बनाने पर नहीं है, हम ट्रैक मैनेजमेंट सिस्टम पर भी काम कर रहे हैं ताकि सेमी हाई स्पीड ट्रेनें चलाई जा सकें। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के ट्रायल में हमने दिखाया कि 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही ट्रेन में पानी से भरा ग्लास रखा था और वह जरा सा भी नहीं हिला, लेकिन इसने दुनिया को हैरान कर दिया। साथ ही वैष्णव ने यह भी बताया कि वंदे भारत के सफल ट्रायल रन के बाद अब बाकी बहत्तर ट्रेनों का उत्पादन शुरू होगा। उन्होंने कहा कि तीसरे वंदे भारत ट्रेन की अधिकतम स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा होगी और यह जीरो से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड बावन सेकंड में पकड़ लेगी, जबकि बुलेट ट्रेन पचपन सेकंड में रफ्तार पकड़ती है। वहीं पहली पीढ़ी की वंदे भारत ट्रेनें चौवन दशमलव छः सेकंड में जीरो से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकती हैं और 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ सकती हैं। फिलहाल दो वंदे भारत ट्रेनें दौड़ रही हैं, जिनमें से एक नई दिल्ली से वाराणसी और दूसरी दिल्ली से वैष्णो देवी तक जाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये खबर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और रेलवे से जुड़ी और जानकारियों के लिए हमारे nexgen IRCTC YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.